हेलो रिवन, वेल्कम बाक टो अनलाइन स्टेडियों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक जहां से प्रश्ण हमेशाब बूचे जाते हैं, तो इस टॉपिक को अच्छे तरीके से ध्यान से याद रखेंगे, क्योंकि यहां से आपको ह स्टेड में एक प्रश्ण देखने को मिलता ही रहता है, और सभी एक्जाम के लिए भी इंपोर्टेंट है, तो चले इस वीडियो को सुरू करते हैं, सबसे पहले तो हम यहां पर आपको समझाएंगे, उसके बाद हम आपको कुछ क्वेसंस भी देंगे, ताक कि है, मैंने यहां पर जो किंक्ल्यूड किया है, और आप इसी को अच्छे से याद रखेंगे, चीक है, तो वीडियो काफे इंट्रेस्टिंग है, वीडियो को लाइक एंड शेर जरू कर दीजेगा, चले, सुरू करते हैं, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, हंटर आयोग से, हंटर आयोग का गठन जो कि लॉर्ड रिपन के समय में, 1882 में हुआ था, तो यहां से दिखी, दो प्रस्ट पहले तो धियान रखना है, कि हंटर आयोग का संबंध किस से होगा, और किस के समय में हुआ, कब इसका गठन हुआ, तीनों चीज पूछे जाते हैं, तो तीनों को अच्छे से याद रखना है, क्योंकि यहां पर जो भी लिखा गया, जैसे अगर किसी भी समीति के बारे में पूछा जाए, तो उसका समंधित जो वर्स है, किस वर्स गठन किया गा था, वो भी याद रखना है, और किस गवर्णर जनरल के समय में गठन हुआ था, वो भी य और साधिक साथ इनको स्थानिय सासवन का जनक भी माना जाता है तो सबसे पहला प्रशन आप से यही पूछा जाता है कि हंटर आयोक का गठन हुआ था कब किस के समय में हुआ था और सबसे खास बात इस पर पूछा है कि इसे जोड दिया गया था तो यह ची ध्यान रहेगा प्रात्मिक सिक्षा पर ठीक है चलिए इसके बाद आते हैं हम लोग हर सेल समीति सभी पॉइंट्स को ध्यान से सुनिएगा क्योंकि जब आपको प्रैक्टिस अभी इसी वीडियो में कराया जागा तो वहां से आपको questions दे की बारे में यह मतलब था तकसाल समंधिस हो जाओ तो बस इसमें यह याद रखेगा कि हर सेल जो की टकसाल से समंध रखते थे ठीक है हर सेल टकसाल हर्स मतलब क्या होता है खुसी और जिसके पास टकसाल मतलब क्या होता है सिक्का ठीक है छोटे बच्चे के पास अगर सिक्क किया गा था लोड लिटन के समय में ठीक है 1880 सबीड जारा कस्वण गाता छुळ श्केण dopॉरर लुसारल किया का यूँ अब क्या है कि अगर अगर काल पढ़ता है तो क्या होता है का चॉप अपया से साथेछ के बbahोगॉप तो अकाल पिडितों से संबन्धी था अकाल पिडितों से संबन्धी था और आपको भता हों कि अकाल आयोउका गठन भी किया गया था गठन 1901 में किया गया था करजन के समय में तो यह उतना important नहीं है कभी पूछा नहीं है लेकिन stretch यह को आपर याद रख सकते हैं इसके बाद आता है Fraser Ayoga तो Fraser Ayoga देखे Fraser Ayoga का समभन था Lord Karjan के समय में इसका गठन 1902 में हुआ और इसका समंद था पुलिस प्रसासन की कार्यपद्धी की जाच के लिए ये प्रफश्ण आपका SI में पूछा जा चुका है तो ये ध्यान रखेगा कि Fraser Ayoug का समंद की से है पुलिस प्रसासन की कार्यपद्धी की जाच के लिए गठन इसका किया गया था 1902 में लौड कर्जन के समय में ये इंपॉर्टेंट है एकदम वीवियाई इसको याद रखेंगे इसके बाद आता है रैले आयोग चोकि 1902 में गठन हुआ फिर से लौड कर्जन के समय में रैले आयोग विश्व विद्याले से समंदित कार्यों हेतु इसका गठन के अगया था यानि इसका समंद भी सिक्षा से ही था रैले आयोग का समंद विश्व विद्याले से समंदित कार्यों हेतु 1902 में इसके बाद इंपॉर्टेंट आता है एकदम वीवियाई आई है कि सैंडलर आयोग सैंडलर आयोग 1917 इसका गठन किया गया लौड चिम्स फूड के समय में कलकत्ता विश्व विद्याले की कार प्रणाली और दोसों की जाच हेतु इसका गठन किया था सैंडलर आयोग ठीक है देखे सैंडलर आयोग पूछा जाता है हंटर आयोग हरसेल समीती हो गया फ्रेजर पूछा जाता है उसके बाद हम उधर देखेंगे तो इधर जो भी मैं आपकी बताया गया आप इनको अच्छे से याद रखेंगे ठीक है फिंस चले इसके बाद आते हैं यहाँ पर साही आयोग या फिर ली आयोग साही आयोग या फिर तो लोक्सेवा आयोग् दिया ध्यान रखेंगे उसके बाद आता हमारा सैन इंड हर्ट ऐस जो कि 1925 में यह गठन किया घ्या था उसके बाद आता है वका बटलर आयोग बटलर आयोग 1927 बटलर आयोग 1927 लौड रिडिंग के समय में देशी राज्यों और अंग्रेजी सरकार के समंधों पर विचार करने है तो बटलर आयोग का गठन किया गया था इसके बाद है विटले आयोग एकदम वीविया है विटले आयोग पूछा जाता है तो विटले आयोग 1929 में इसका गठन किया गया था लौड इर्विन के समय में स्रमिकू की इस्तिती पर विचार करने है तो विटले आयोग का गठन किया गया 1929 में लौड इर्विन के समय मे इसके बाद next one है Spruce Samiti Spruce Samiti 1934 में Lord Wellington के समय में Wellington और यह था आपका बेरोजगारी की समस्या की समिक्षा है तो बेरोजगारी की समस्या की समिक्षा है तो Spruce Samiti का गठन किया गया और last one है कि Sergeant Ayog Sergeant Ayog 1944 में Lord Vevel के समय में सिक्षा आपके विकास है तो इसका गटन किया गया तो देखिए यहाँ पे जो आपको याद रखना है एक तो सार्जेंट आप किसी तरह से याद रखिए विटली याद रखिए साही आयोग याद रखिए हंटर हरसेल, फ्रेजर आयोग रहले, सैंडलर आयोग तो इन सबी से क्वेशन्स हमेशा पूछे जाते हैं इनको आप अच्छे से याद रखिए चली एक बार रिपीट करते हैं उसके बाद हम लोग कुछ MCQ लगाएंगे ताकि आपको ये टॉपिक अच्छे तरीके से किलियर हो जाए ठीक है, तो देखें हंटर आयोग की बात करते हैं तो 1882 में लोड रिपन के समय में हंटर आयोग प्रात्मिक सिक्षा पर विसेस बल दिया गाता हरसेल समीती 1893 में टकसाल समंधि सुझाओ के लिए स्ट्रेची आयोग अकाल पिड़ितों के रहा थे तू फ्रेजर आयोग का गठन हुआ था 1902 में लौड करजन के समय में पुलिस प्रसासन की कारेपती की जाच के लिए रहले आयोग होगे आपका 1902 करजन वापिस विस्वविद्याले सा समंधि सुझाओ कारियो है तू सैंडलर आयोग 1917 में जो कि यह आपका चेंडलर के समय में कलकथा विस्वविद्याले की कारेप्रणाली और दोसों की जाच करने के लिए गठन की आगया लिए आयोग आता है वापिस में 23-24 में जिसके समंध में हम कहते हैं कि लोग सेवा आयोग के गठन के अनुसंसा है तू उसके बाद आता है सेंड हट 1925 में जो कि लोड रिडिंग के समय में भारती सेना का भारती करन करने है तो बठनर आयोग आता है 1927 में लोड रिडिंग के समय में देशी राजो और अंग्रेजी सरकार के विरुध स्री विरुध नहीं, संबंधों पर विचार करने हैं, देसी राजों और अंग्रीजी सरकार के संबंधों पर विचार करने हैं, इसके बाद आपका विटले आयोग, 1919 में Lord Irving के समय में आता है स्रमिकों की स्थिति पर सुजहाओ और विचार करने है तो स्परू समीथी 1934 में आती है लॉर्ड विलिंटन के समय में और इसमें क्या था बेरोजगारी के समस्या के समिक्षा है तो स्परू समीथी और लास्ट में सार्जिन टायोग 1944 जो कि सिक्षा के विकास सिर्थो इसका गठन किया गया था तो उमीद करते हैं ये टॉपिक आपका क्लियर हो गया होगा अब चलते हैं हम लोग MCQ पर और ध्यान से सभी क्वेशन का राइट अंसर गेस करते चलिएगा से पहला क्वेशन आपके स्कीन पर देख रहा होगा हरसेल समिती की स्थापना के समय जो वैसराय थे लॉड लैंस्टाउन थे ये भी सही है और हरसेल समिती का संबंध टकसाल संबंधी सुझाव परदान करना था तो हमने कैसे याद किया था हर्स जो हो जाता है जो छोटा बच्चा को की उपाधी के लिए निस्चित की गई थी तो ध्यान देजगा कि इस आयोग की तीन वर्स के सिख्छा के आउदी इसनातक की उपाधी के लिए की गई थी तो ओडिस्पैच के बारे हमने डिसकस नहीं किया था हंटर शिक्चा आयोग जो की प्राथमिक शिक्चा था तो असनातक शिक्चा तो ऐसे भी नहीं होगा सैंडलर शिक्चा आयोग की हमने बात की थी जो की वह आपका कलकत्ता 2060 से समान दी था 1917 में और 1913 की शिक्चा निती के बारे हमने डिसकस किया ही नहीं तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जागा ऑप्शन सी सैंडलर शिक्चा आयोग इसके बाद एक क्वैसन नंबर थार्ड हंटर आयोग के संदर में निमली केत में से कौन सा कथन असत्य है हंटर आयोग सबसे पहले आपको सुचिए हंटर आयोग के बारे हमने क्या डिसकस किया था कि 1882 में लॉड रिपन के समय में इसका गठन किया गया था जो कि प्रात्मिक शिक्चा के लिए तो चलिए एक देखते हैं कि क्या यहाँ पर असत्य है हंटर आयोग के सफापना त्हापना 1682 में की गए जो कि पहला बिल्कुल सही है दूसरा पॉइंट है कि हंटर आयोग के स्थापना के समय में वैसरा जो थे Flynn लौड रिपन थे बिल्कुल सही OR तीसरा था इस आयोग का उदेश से सिक्छा का विकास था तो हमने यहां पर देखे, पहले points में ही discuss किया हुआ है, कि Hunter Ayok 82 में Lord Rippon के समय हैं, प्रात्मिक सिक्षा पर विसेश बल दिया गया था, यानि सिक्षा से, तो यहां पर हम कहेंगे कि इन में से कोई भी नहीं, ऐसा कोई भी नहीं है, जो कि सही असत्य है, तो option D पर जाएंगे, हरसेल समिती का गठन कब हुआ, हरसेल समिती 1893, 1893, option B, बिल्कुल सही, उसके बाद question number 5 है कि Sergeant Ayok का गठन कब कहा गया, Sergeant Ayok जो की गठन कहा गया था, 1944, option C पे जाएंगे, लास्ट वाले हमने बात किया था, Sergeant Ayok 1944 में Lord Vival के सामें सिक्षा पर विकास के लिए जोड दिया गया थ question number 6 है कि किस योजना में, किस योजना के तहत पहली बार 11 वर्स्तक के बच्चों के लिए निसुल्क और अनिवार, प्रात्मिक सिक्षा का सिधान स्विकार किया गया, 11 वर्स्तक के बच्चों के लिए निसुल्क और अनिवार, तो ये था आपका Sergeant Ayok इसके अंतरगत, यानि right answer हमारा हो जागा, option B में जाएंगे, ठीक है, option B यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाता है, इसके बाद है question number 7 कि स्प्रू समिती का गठन का संबंद किस से था, तो हमने क्या देखा था, स्प्रू समिती, बेरोजगारों की समस्या, जो की समिक्षा करने के लिए, तो यहाँ पर विटले आयोग, उनी 129 के साथ था, तो यहाँ पर हमारा question number 7 का right answer B हो जाएगा, ठीक है, B हो जाएगा, question number 8 है, कि देशी राजो और अंग्रेजी सरकार के समन्द पर विचार है तो, निमलिखित में से किस समिती का गठन किया गया था, देशी राजो और अंग्रेजी सरकार के समन्द पर विचार करने है तो, किस समिती का गठन किया गया था, तो हमने क्या देखा था, बटलर आयोग, देख सकते हैं यहाँ पर, बटलर आयोग, देशी राजो और अहरेजी सरकार के समन्द पर विचार करने है तो, उसका गठन किया गया था, 1927 में, जबकि सैंड हर क्या था तो वो आपका भारती सेना का भारती करन हेतू था तो यहाँ पर फिलाल सही आंसर हम option B को टिक करेंगे विटले आयोग थो हमने देखी लिया था विटले आयोग स्रामिकों के स्तिती के लिए और साही आयोग 1923-24 में जो कि अपका लोगसेव आयोग के गठन के सिफारिस की गई थी उसके बाद question number 9 है कि लोगसेव आयोग के गठन के अनुसंसा के लिए निमलिखित में से किस आयोग का गठन किया गया कौनसा आयोग था साही या फिर ली आयोग तो option A पर जा सकते है अगला प्रशने की पुलिस प्रसासन की कारेपति की जाच है तो निमलिखित में से किस आयोग की गठन के गई तो पुलिस प्रसासन की कारेपति के लिए फ्रेजर आयोग लॉड करजन के समय में 1902 फ्रेजर आयोग 1902 करजन पुलीस प्रसासन की कार्यपति की जाच के लिए नेक्स्ट वने की नीमलीखित में से कौन सा मिलान सही नहीं है तो दीखे विटले आयोग स्रमिकों की स्तीती पर विचार है तो बिल्कुल सही है बटलर आयोग देशी राजयोग और अंग्रेजी सरकार के विरुद बार बार में विरुद कहा रहा हूँ देशी राजयोग और अंग्रेजी सरकार के बीच संबंधों पर विचार करने के लिए ली आयो का गठन, लोकसेव आयो के गठन के उसंसा और सैंड हर्ट समीति जो की सिक्छा के विकासे तो यह गलत है क्योंकि सैंड हर्ट समीति हमने भारतिये सेना का भारति करण से संबंधिक देखा था 1925 में लॉड रीटिंग के समय में सार्जेंट आयो का संबंध था विकास सिक्छा के विकासे तो यहाँ पर यह गलत है क्योंकि संब्सक्राइप सिक्छा के विकासे तो यहां पर यहां पर यहां पर 1914 सार्जेंट नहीं जल्दी से कमेंट करकी बताईएगा तो स्वेंस देखिए उमीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये सेशन अच्छा लगाओगा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक करिए अपने फेंट के साथ से पहली बेरा तो सब्सक्राइब करके नोट